हाय डियर फ्रेंड, आज जीके के क्वेश्चंस हम कर रहे हैं जिसमें नोट जो आरबीआई ने लॉन्च किए हैं उसके जो बैक साइड पे है क्या मतलब इमेज है उसके बारे में आज डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि हंड्रेड रुपीज़ के नोट आपके सामने दिख रही है, ठीक है। तो हंड्रेड रुपीज़ के नोट के जो बैक साइड पे है वो किस चीज़ का चित्र है, ठीक है। तो वो है रानी की वाव, ठीक है। वो क्या है? रानी की वाव। और ये रानी की वाव कहाँ से लिया गया है इसके बारे में भी मैं थोड़ा सा इम्पोर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ कि रानी की वाव की जो तस्वीर छपी हुई है ये सौ रुपये की नोट जो ये गुजरात के पाटन में स्थित है। ये जो रानी की वाव है ये गुजरात के पाटन में स्थित है। और वाव मतलब बावड़ी होता है, ठीक है। गुजरात में वाव बोलते हैं, बावड़ी मतलब कुआं, ठीक है। इस बावड़ी का निर्माण सोलंकी वंश की रानी उदयमती ने अपने पति भीमदेव प्रथम की याद में कराया था। ये जो रानी का वाव बनाया गया था ये उदयमती ने अपने पति भीमदेव प्रथम की याद में कराया था, तो उससे ये लिया गया है। और यूनेस्को ने साल 2014 में वर्ल्ड हेरिटेज की सूची में इसको शामिल किया था। 2014 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज की सूची में शामिल किया था यूनेस्को ने। और देखिए इसकी साइज़ की अगर बात करें तो ये साइज़ यहाँ पे दिया हुआ है, साइज़ 142 फोर्टी टू इंटू सिक्सटी सिक्स एम एम है, ठीक है। और इसके फ्रंट में आप देख रहे हैं महात्मा गांधी का सेंटर में पिक्चर है, ठीक है। और हंड्रेड लिखा हुआ है देवनागरी लिपि में, ठीक है। तो इस तरीके का। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्वच्छ भारत अभियान का लोगो है और स्लोगन भी लिखा हुआ है। तो इस तरीके से हमने ये हंड्रेड रुपीज़ के नोट को देखे। ऐसे ही सभी नोटों के बारे में हम देखेंगे जो आरबीआई ने नए नोटों को लॉन्च किए, ठीक है। जैसे कि ये टेन रुपीज़ का नोट देखिए, जैसे कि ये आप टेन रुपीज़ का नोट दिख रहे हैं और टेन रुपीज़ के नोट के पीछे जो दिया हुआ है आप देख रहे हैं कि टेन रुपीज़ का नोट है जिसमें क्या लिखा हुआ है कि जो ये पिक्चर दिया हुआ है वो कोणार्क सन टेम्पल का है, ठीक है। ये कहाँ का है? और ये भारत के उड़ीसा राज्य के पुरी जिले में स्थित है। जो ये कोणार्क सूर्य मंदिर है, जो ये आप देख रहे हैं कोणार्क सूर्य मंदिर, ये कहाँ पर है? कोणार्क सूर्य मंदिर जो है ये आपका, ये जो कोणार्क सूर्य मंदिर आपको दिख रहा है ये उड़ीसा राज्य में पुरी जिले में स्थित है, उड़ीसा राज्य के पुरी जिले में स्थित है। और यूनेस्को ने ये जो मंदिर है इसको उन्नीस सौ चौरासी में ही विश्व धरोहर में शामिल किया था। उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ चौरासी में ही यूनेस्को ने इसको विश्व धरोहर में शामिल किया था। और ये जो मंदिर है इसका निर्माण जो भगवान श्री कृष्ण के बेटे सांब ने कराया था, जो वक्त के साथ जर्जर हो गया था, फिर कालांतर के समय समय पर इसका पुनरुद्धार कराया गया था, ठीक है। कृष्ण के बेटे सांब ने कराया था, भगवान कृष्ण के बेटे सांब ने कराया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, फिफ्टी रुपीज़ का नोट, ठीक है। तो फिफ्टी रुपीज़ का नोट के पीछे आप देख रहे हैं और ये जो नोट है आप नोट भी देखेंगे तो उसके जो ये चित्र बना हुआ है उसके नीचे वो जो है वो भी लिखा रहता है, ठीक है, कि ये क्या है। तो ये जो आपको दिख रहा है इसके पीछे हम्पी का ये पिक्चर है, पचास रुपये का नोट के जो पीछे है ये हम्पी का पिक्चर है। ये जो आप देख रहे हैं पिक्चर वो हम्पी, ठीक है। और ये हम्पी जो लिया गया है वो सम्राट अशोक के शासनकाल से जुड़ा हुआ है। हम्पी जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये सम्राट अशोक के शासनकाल से जुड़ा है। वर्तमान में हम्पी जो है वो कर्नाटक, वर्तमान में जो हम्पी है वो कर्नाटक राज्य में स्थित है। अपने वैभवशाली समय में हम्पी विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हुआ करता था। आज भी इस ऐतिहासिक क्षेत्र का गौरव यहाँ मिलने वाले खंडहरों और अवशेषों के साफ झलकता है। यूनेस्को ने हम्पी का वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दे रखा है। यूनेस्को ने इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दे रखा है। तो इस चीज़ को हमने देख लिया। उसका देखिए कि ये रिलीज हुआ था पचास रुपये का नोट टेंथ नवंबर 2017 में, टेंथ नवंबर 2017 में। और इसकी जो साइज़ है one thirty five into sixty six M M. और फिफ्टी रुपीज़ देख रहे हैं कि देवनागरी लिपि में लिखा हुआ है। और यहाँ पे स्वच्छ भारत अभियान का लोगो है, ठीक है। हम्पी जो है उसके बगल में स्वच्छ भारत अभियान का स्लोगन भी है और लोगो भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो फिफ्टी रुपीज़ का नोट आपने देख लिया। उसके बाद हम देखेंगे टू हंड्रेड के नोट, जो दो सौ रुपये के नोट हैं। और दो सौ रुपये की नोट देखिए फ्रंट में महात्मा गांधी का पिक्चर है, देवनागरी लिपि में टू हंड्रेड लिखा हुआ है। और बैक में जो है इमेज जो बना हुआ है, ये जो बैक में इमेज देख रहे हैं वो इमेज जो है वो सांची का स्तूप है, ठीक है, सांची का स्तूप है। और ये सांची का स्तूप जो है वो मध्य प्रदेश राज्य के रायसेन जिले में स्थित है। ये जो सांची का स्तूप जो आप देख रहे हैं ये मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। एक छोटा सा गांव सांची है। यह रायसेन जिले की नगर पंचायत भी है, ठीक है। इस गांव में बौद्ध काल के कई स्मारक हैं, इन्हीं में शामिल है ये स्तूप। ये जो सांची का स्तूप देख रहे हैं इन्हीं में ये शामिल है। सांची में होने के का, होने के कारण ही इन्हें सांची स्तूप कहा जाता है। इन स्तूप का निर्माण सम्राट अशोक महान ने कराया था। ये जो स्तूप बना हुआ है इसका निर्माण किसने कराया था? अशोक महान ने, सम्राट अशोक महान ने कराया था। लेकिन इनके वर्तमान स्वरूप में कई वंशों के राजाओं द्वारा कराया गया कार्य और पुनरुद्धार शामिल है। तो ये भी ध्यान में रखना है कि धीरे धीरे इसका पुनरुद्धार भी कराया गया था। फिर नेक्स्ट हम देख लेते हैं नेक्स्ट है हमारे पास 500 का नोट, और 500 का नोट में आप देख रहे हैं कि सेंटर में ये फ्रंट में गांधी जी का पिक्चर्स है, ठीक है, और यहाँ पे दो देवनागरी लिपि में 500 लिखा हुआ है। और ये तो आप भली बात जानते हैं कि ये जो पिक्चर है 500 के जो बैक साइड में, ये है हमारा लाल किला, ठीक है, लाल किला का ये पिक्चर है। और ये आप जानते भी हैं कि ये लाल किला कहाँ पर है। ये जो लाल किला है वो न्यू दिल्ली में है। और इसको किसने बनवाया था कि पांचवें मुगल बादशाह जो थे शाहजहाँ ने कराया था, इसका निर्माण शाहजहाँ ने कराया था। इस किले की दीवारें लाल पत्थर और लाल रेत से निर्मित हैं। ये जो किला बना हुआ है वो लाल पत्थर और लाल रेत से निर्माण किया गया था, ठीक है। लाल किले का नाम दिया था। साल 2007 में यूनेस्को ने इसे वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा दिया था। 2007 में इसको वर्ल्ड हेरिटेज का दर्जा दिया था। और यहाँ पे तो आप देख ही रहे हैं कि स्वच्छ भारत अभियान का स्लोगन और लोगो दिया हुआ है। तो इस तरीके से हमने, और इसकी साइज़ ये 150 फिफ्टी इंटू सिक्सटी सिक्स एम एम और टेंथ नवंबर 2016 को ये लॉन्च हुआ था। नेक्स्ट आप देखेंगे 200 का नोट, ठीक है, जो आप देख रहे हैं टू हंड्रेड रुपीज़ का नोट। तो टू हंड्रेड रुपीज़ का नोट में आप देख रहे हैं यहाँ पर जो ये बैक साइड में पिक्चर आपको दिख रही है, ये बैक साइड में पिक्चर ये किसकी है, मंगलयान की है, ठीक है। जो 2000 के नोट में अगर आप देख रहे हैं तो इसकी जो बैक साइड पे है 2000 के नोट के जो बैक साइड पे जो छिपी हुई है वो मंगलयान है, ठीक है। और आगे गांधी जी को आप देख रहे हैं फ्रंट में जो गांधी जी हैं, ठीक है। और ये मंगलयान अभियान भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की एक महत्वाकांक्षी अंतरिक्ष परियोजना है। 24 सितंबर 2014 को मंगल पर पहुंचने के साथ ही भारत विश्व में अपने प्रथम प्रयास में ही सफल होने वाला पहला देश तथा सोवियत रूस, नासा और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के बाद मंगल पर पहुंचने वाला दुनिया का चौथा देश बन गया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये 2000 के नोट को भी देख लिए। इस तरीके से आप देखते रहिए और भी जीके से रिलेटेड जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट आते हैं वो आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। सो आप देखते रहिए और अगर आकर वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर क्लिक करिए ताकि इससे रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट हैं आप तक पहुँचें। So thank you for watching this video.